अनूप बिशकर्मा अपने चैनल पर आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों आज हमने दो प्लांट लगाए हैं एक अलुवेरा का और दूसरा ये मनी प्लांट का ये आज ही हमने अपने ये सदिब्वे में जो खाली पड़े विये थे इसमें हमने लगाए हैं और लगाए ह सब्सक्राइब में आप देखिए आपको अच्छी नालिज मिलेगी अगर अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिए आपका सच्छा साथी सच्चा हेता अनुवर्षकर्म सबसे पहले तो गलप्स पहन लें गलफ्स पहनना भाई बहुत जरूरी होता है गलफ्स अगर आ आप देखिए और ये प्लांट है मनी प्लांट मनी प्लांट को भी लगाना है और एलुवेरा को भी लगाना है तो इसके पहले ये देखिए लकडी का छीलन जो कूटन होता है उसको हम कैसे लगाएंगे ये खाली जो डिब्बा है इसमें प्लांट लगाएंगे तो कैसे लग महीन महीन है इसको आप देख लीजिए और इसको देखने के बाद जैसे जैसे हम करते हैं उस तरह से आप करेंगे तो आपका प्लांट जो आप लगाएंगे उसकी ग्रोध बहुत अच्छी होगी तो इस तरह से सबसे पहले क्या करेंगे कि हम इसमें डालेंगे ये एक डिबा डालेंगे इसमें लकडी का छीलन जो महीन महीन जो कूटन है उसको आप देख लीजिए ये है बहुत हलका होता है बहुत हलका होता है और कहीं से भी आप ले सकते हैं लकडी की दुकान पर और ये मिट्टी को भी आराम से आप उसमें जितनी कूटन हो लकडी का छीलन हो उत अब मिट्टी उसी में ले लीजिए, और मिट्टी को आराम से इसमें आप मिलाइये, और मिट्टी जितनी मिट्टी हो जितना लकडी का बुरादा हो उतना ही गोबर आप उसमें डाल दीजिए तो तीन चीजे हो गई इसमें गोबर और लकडी का बुरादा और क्या लकडी का छीलन गोबर और मिट्टी ये तीन चीजें आप इसमें मिला लीजिए बराबर बराबर उसमें आप मिला लेंगे तो उसमें देखिए जो मिट्टी होती है उसमें अगर आप ये गोबर और ये आप लकडी का बुरादा या छीलन आप मिला लेंगे तो जो मिट्टी है वो मुलायम हो जाती है तो जो पौधा है पौधा के जो रूट्स हैं वो हलक आसा उसमें नमी कम भी हो जाती है तब भी उसको सूखता नहीं है पेंड बहुत अच्छी तरह से आप इस तरह से आप मिला लीजिए लकडी का जो कूटन है मिटी है और गोबर जिसको आप मिला करके जैसे की बालू सीमेंट मौरंग ये मिलाया जाता है जब घर की चुना साला बनाया जाता है तो ये उसकी जो मात्रा होती है उसको आप बराबर बराबर से उसमें डाल करके और अच्छी चुनाई जिसमें मजबूद घर बने यसी तरह से प्लांट हमारा अच्छा ग्रो करे इसलिए इसको आप मात्रा ले करके और उसमें मिला करके अच्छी तरह भट हैं कि आप चित्रे से उसको जितना अच्छी तरइसे आप मिला लेंगे उतना अच्छा रहेगा, फॉड़ा भई प्लांट से पहले थोड़ी मेहनत ता आपको करनी होगी और उसके वाद फिर आप उसका आप देखेंगे कि आपका जो प्लांट होगा वह भरहारा वरा बढ़िया ग्रोथ होगी तो सबसे पहले डिवे में आप नीचे छेद जरूर कर लीजिए अगर कोई भी है उसमें आप देखेंगे महीन महीन हमने छेद इसमें 6-7 कर लिये हैं और इस तरह से आप पहले इसमें मिट्टी और जो लग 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 उसका इंटा का इंटा का जो गिट्टी होती हैं वह आप इसमें डाल लीजिए 2-4-10 ऐसे नीचे डाल लीजिए जिससे की जो पानी है जो नीचे एक्स्ट्रा हो जाता है वह आसानी से उसमें निकल सके वैसे पानी बहुत ज्यादा डालना नहीं चाहिए क्योंकि पानी जो नीचे बह जाता है तो जो इतने पोशक तत्तो होते हैं वह पानी के साथ भी निकल जाते हैं अगर आप पानी उपर से डालेंगे तो आप देखेंगे कि गोबर और यह जो है वह साथ में सब निकलता चला जाता है तो इसलिए इतना पानी उसमें मत भरिये कि जो पोशक तत्तों उसके हैं वो निकल जाएं तो इस तरह से थोड़ा नीचे हमने मिटी और गोबर ये मिक्स सब उसमें हलका सा डाला और उसके बाद फिर सीधे सीधे ये जो प्लांट है एक हाथ से आप पगड़ लीजिए जिसमें सीधा रहे टेड़ा इतना ध्यान रखे कोई भी आप प्लांट अगर आप लगा रहे हैं तो उसमें आप प्लांट को एक हाथ से आप सीधा पकड़े रहे और फिर दूसरे उससे आप उसमें धिरे-दिरे मिटी चारो तरफ से आप डालिए तो जो प्लांट है जो पौधा है वो उसका जो कसान ह है वो चारो तरफ से हो जायेगा जिससे कि उसकी जड़े हैं वो अच्छी तरह से जड़ों के चारो तरफ से वो अब देखिए हमने हाथ हटा लिया और फिर दीरे-दीरे आराम से वो जो पौधा है वो सीधा ही है तेड़ा नहीं हो पाया तो इतना आप ध्यान रखें अग इस तरह से आप मिट्टी में यह देखिए यह रुपिया इसमें निकलाया और इसी की जगहे पर अगर कोई नुकीली चीज निकलाती तो हाथ में भी लग सकती थी तो इसलिए आप सेफ्टी के लिए गलफ्स आप पैने रखिए रहिए कोई भी प्लांट अगर आप लगा रहे हैं तो अपनी सेफ्टी रखना बहुत जरूरी है तो इस तरह से पूरा देखिए मिट्टी उपर तक आपने डाल लिया और इसको धीरे धीरे आप कसाओ बना दीजिए और इसमें आप पानी हलका सा आप डाल दीजिए बहुत ज्यादा नहीं क्योंकि मिट्टी पहले स करें से नमी तो हलका पानी आप उसमें डालेंगे इस तरह से आमने डाल दिया और इसके बाद हलके हलके इसमें आप कस्थ दीजिए देखिये प्लांट कितना अच्छा होता जा रहा है और बहुत अच्छा इस तरह से लगा दिया और उपर से हलका सी मिटी और इसमें डाल देजिए क्योंकि पानी डाला तो नीचे चला गया और तो इसलिए थोड़ी मिटी और इसमें कर देजिए और इसके बाद इसमें हलकी सी कस दीजिए दीरे दीरे आप कसान कर दीजिए ऐसे ऐसे देखिए बहुत अच्छा प्लांट लग गया और कुछी दिन में आप देखेंगे कि इसकी ग्रोथ आप देखेंगे बहुत अच्छी होगी और ये बहुत ज़्यादा इसकी खातिरदारी नहीं करनी है ये बहुत अच्छा चलेग बहुत जादा कुछ नहीं करना होता है और इंडोर आउटडोर दोनों तरह का यह प्लांट है तो इस तरह से यह देखिए आराम से अलुवेरा का हमने पौधा लगा दिया अब इसको जो और यह है मिटी यह है इसको पर टोड़ लेंगे इसको इकठा कर लेंगे और इकठा कर करके फिर जो दूसरे डिब़े में हम इसको जाद नालेंगे और इस तरह से उसने से टार्पिय में पहले से कर रहे हैं और इस दोस्तों आपको अगर पौधों से प्यार है, आप अपने घर में आप इस तरह से लगाईए, आपका स्वास ती बहुत अच्छा हो जाएगा, आपकी दिन चर्थे अच्छी हो जाएगी, सब बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि पौधे जो होते हैं न बीमारियों को भगा देते हैं अच्छे जो पौधे होते हैं वो बहुत ही आप उनकी सेवा करिए आपके अंदर जो नकारात्मक कीज़ें आपके घर में हैं वो सब भाग जाएंगी तो यहां पर इस तरह से मिट्टी हमने इसको पूरा भर लिया और भर करके फिर इसको प्लांट को हलका सा इसमें छेद कर देंगे मिट्टी में और मिट्टी में छेद करके फिर इसको अराम से ये देखिए ये है मनी प्लांट और मनी प्लांट को ये इस तरह से हलका सा उसमें गड़ा किया और गड़ा करके फिर इसमें इस तरह से लगा दो तो ये लकड़ी के जो बुरादा है उसका जो छीलन है उसमें आप आसानी से आप प्लांट जो पौधा है उसको आप लगा सकते हैं हमारा ये अब उपर से देखिए जो बुरादा है उसको छीलन को आप लग दीजिए जिससे की जो पौधा है वो देखने में थोड़ा सुन्दर लगे अच्छा लगे तो आप मनी प्लांट आप अपने घर में लगा सकते हैं इस तरह से और हलका सा आप पानी इसमें भी डाल देंगे जिससे की फौशक तक तो पोधे में मिलें और ये कैसा लगा मेरा ये प्लांट ये मनी प्लांट मेरा कैसा लगा आप कमेंट में जरूर बताईए कि मेरा जो पौधा है वो कैसा है दोनों प्लांट मेरे कैसे है ये दोनों मेरे ये लग गए है और ये लकड़ी के जो छीलन जो बुरादा है उसको हमने कैसे लगाया अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिए